ओम शान्ति तीन सेप्टेम्बर तो हजार एक्यस बाबा की महावाक्य मीठे बच्चे आपस में एक दो को बाप की याद में रहने का इशारा देते, सावधान करते, उन्नती को पाते रहो प्रश्ण बाप समान नौलेज़फुल बनने वाले बच्चों के जीवन की मुख्य धारना सुनाओ उत्तर वह सदेव मुस्कुराते रहते, कभी भी किसी बात में उन्हें रोना नहीं आ सकता कुछ भी होता है, नथिंग नियू ऐसे जो अभी नौलेज़फुल अर्थार्त रोना प्रूफ बनते हैं, कभी किसी बात में अश्चान्त नहीं होते, उन्हें ही स्वर्ग की बादशाही मिलती है जिन रोया तिन खोया, रोने वाले अपना पद गवाते हैं गीत, तुम्हें पाके हमने जहां पालिया ओम शान्ती मीठे मीठे बच्चों ने अपना ही गाया हुआ गीत सुना बच्चे जानते हैं, हम बेहद के बाप के सामने बैठे हैं तो बच्चे कहते हैं बाबा, आपसे जो विश्व की बादशाही पाई थी, वह अब फिर से पा रही हैं सत्युग में तो ऐसे नहीं गाएंगे, यह संगम युग पर ही तुम गा सकते हो घर में बैठे, अथ्वा नौकरी करते हुए, तुम जानते हो, कि हम बेहद के बाप से बेहद का वर्चा फिर से ले रहे हैं सेंटर्स पर भी सावधानी मिलती है, कि बाप को याद करो, और हम विश्व के मालिक बन रहे हैं, यह याद रखो कोई नई बात नहीं है, हम कल्प कल्प बाप से विश्व की बादशाही लेते हैं, नया कोई सुनेगा, तो समझेगा, यह इनको भ्रम्मा को शिव बाबा कहते हैं, अब वह तो है निराकार आत्माओं का बाब आत्मा निराकार है, तो परमात्मा बाप भी निराकार है, आत्मा को निराकार तब तक कहिंगे, जब तक साकारी रूप नहीं लिया है तो बच्चे जान गए हैं, कि हम बेहद के बाप से यह नौलेज सुन रहे हैं, रूहानी टीचर पढ़ा रहे हैं, एक दो को सावधानी देने के लिए पहले यह रूहानी सावधानी मिलती हैं, बेहद के बाप की याद में ही सब रहते हैं, और इशारा देती हैं, बाप की याद में रहो, और कहीं बुद्धी नहीं जानी चाहिए इसलिए कहा जाता है, आत्म अभिमानी भव और बाप को याद करो वह है पतित पावन बाप अब वह सम्मुख बैठ कहते हैं, मुझे याद करो कितनी सहज युक्ती है, मन मनाभव अक्षर भी है, परन्तु जब कोई समझे याद की यात्रा सिखलानी वाला एक ही बाप है तुम बच्चे ही जानते हो, हम रुहानी यात्रा पर हैं वह है जिस्मानी यात्रा, अब हम जिस्मानी यात्री नहीं हैं, हम है रुहानी यात्री इस याद से ही विकर्म विनाश होंगे, तुम विकर्मा जीत बन जाएंगे और कोई उपाए नहीं है, जो तुम विकर्मा जीत बनो एक है विकर्मा जीत सम्वत, दूसरा है विकर्म सम्वत, फिर विकर्म शुरू होते हैं, रावन राज्य शुरू हुआ और विकार शुरू हुए, अब तुम विकर्मा जीत बनने का पुर्शार्थ कर रहे हो, वहां कोई विकर्म होता नहीं, वहां रावन ही नहीं, दुनिया में यह कोई नहीं जानते, तुम बाप द्वारा सब कुछ जान गए हो, बाप को ही नौलेज़ फुल कहा जाता है, तो बच्चों को ही नौलेज़ देंगे ना, गौड फादर का नाम भी चाहिए, नाम रूप से न्यारा थोड़े ही है, पूजा करते हैं, उनका नाम है शिव, वही पतित पावन ज्ञान का सागर है, आत्मा याद करती है, उस परम पिता परमात्मा बाप को, आत्मा बाप की महिमा करती है, वह सुख शान्ती का सागर है, बाप तो जरूर वर्सा ही देंगे बच्चों को, जो होकर जाते हैं, उनका यादगार बनाते हैं, एक शिव बाबा ही है, जिनका गायन भी होता है, और पूजा भी होती है, जरूर वह शरीर द्वारा कर्तव्य करते हैं, तब तो उनका गायन है, वह एवर प्योर है, बाप कब पुजारी बनते नहीं, वह सदेव पूज्य है, बाप कहते हैं, मैं कभी पुजारी नहीं बनता, मैं पूजा जाता हूँ, पुजारी लोग मेरी पूजा करते हैं, सत्युग में तो मेरी पूजा नहीं करते हो, भक्ती मार्ग में मुझ पतित पावन बाप को याद करते हो, पहले पहले अव्यभीचारी भक्ती उस एक की ही होती है, फिर व्यभीचारी भक्ती हो जाती है, भ्रम्मा सरस्वती को भी वह शिव बाबा विश्व का मालिक बनाते हैं, भक्ती का कितना विस्तार है, बीज का कोई विस्तार नहीं है, बाब कहते हैं, मुझे याद करो और वर्से को याद करो, बस, जैसे जाड का विस्तार होता है, वैसे भक्ती का भी बहुत विस्तार है, ज्यान है बीज, जब तुमको ज्यान मिलता है, तो सदगती को पाते हो, तुमको कोई माथा नहीं मारना पड़ता, ज्यान और भक्ती है ना, सत्युग त्रेता में भक्ती का ज्जाड होता नहीं, आधा कल्प यह भक्ती का ज्जाड चलता है, सब धरम वालों की अपनी अपनी रसम रिवाज हैं, भक्ती तो कितनी बड़ी है, ज्यान तो सब के लिए एक है, बस मन मनाभव, अल्फ बाप को याद करो, बाप को याद करेंगे, तो वर्सा जरूर याद आएगा, वर्से का विस्तार हो जाता है न, वह होती है हद की जाएदाद, यहां तुमको बेहद की जाएदाद याद पड़ती है, बेहद का बाप आकर, बेहद का वर्सा भारत वासियों को देते हैं, जनम भी उनका यहां ही गाया जाता है, यह इस ड्रामा में अनादी नूंद है, जैसे भगवान उंचते उंच है, वैसे भारत खंड भी उंचते उंच है, जहां बाप आकर सारी दुनिया की सदगती करते हैं, तो सबसे बड़ा तीर्थ हुआ ना, कहते हैं, हे गौड फादर, हमको अपने घर ले चलो, भारत के उपर सबका लव है, बाप भी भारत में ही आते हैं, अभी तुम मेहनत कर रहे हो, गोपी वल्लब के गोप गोपियां तुम हो, सत्युग में गोप गोपियों की बात नहीं रहती, वहां तो काइदे अनुसार राजाई चलती है, चरित्र कृष्ण के हैं नहीं, चरित्र एक बाप के हैं, उनका चरित्र कितना बड़ा है, सारी पतित सृस्टी को पावन बनाते हैं, यह कितनी चतुराई है, इस समय सब मनुष्य मात्र अज्यामिल जैसे पापी हैं, मनुष्य समझते हैं, यह साधु आदी स्रिस्टाचारी हैं, बाप कहते हैं, इन्हों का भी उद्धार मुझे करना हैं, जैसे तुम एक्टर्ज हो, बाप भी एक्टर है ना, तुम 84 जनम ले पार्ट बजाते हो, वह भी क्रियेटर, डाइरेक्टर, मुख्य एक्टर है, करन करावन हार है ना, क्या करते हैं, पतितों को पावन बनाते हैं, बाप कहते हैं, तुम मुझे बुलाते हो, आ करके हमें पावन बनाओ, मैं भी इस पार्ट में बांधा हुआ हूँ, ऐसे कोई कहना सके, यह क्यों बना, कब बना, यह तो अनादी बना बनाया ड्रामा है, इनका आदी मध्य अन्त है नहीं, प्रले होती नहीं, आत्मा अविनाशी है, कभी विनाश नहीं हो सकती, इनको पार्ट भी अविनाशी मिला हुआ है, यह बेहद का ड्रामा है ना, नच्शेल में बाप बैट समझाती है, यह ड्रामा का पार्ट कैसे चलता है, बाकी ऐसे नहीं, पर्मात्मा हैं तो मुर्दे को जिन्दा कर सकते हैं, यह अंदुश्रधा की रिधी सिध्धी की बाते यहां नहीं हैं, मुझे तो पुकाड़ते ही हैं, हे पतित पावन आओ, आकर हमको पतित से पावन बनाओ, सो तो बरोबर आते हैं, गीता सर्व शाष्ट्रमई शिरो मनी हैं, भगवान ने ही गीता सुनाई है, अच्छा सहज राजियो कब सिखाया, यह भी तुम जानते हो, बाप आते ही हैं कल्प के संगम युग पर, जबकी आकर पावन दुनिया नई राज्धानी स्थापन करते हैं, सत्युग में तो नहीं स्थापन करेंगे न, वहां तो है ही पावन दुनिया, कल्प के संगम युग में ही कुम्भ का मेला लगता है, वह कुम्भ का मेला बारा वर्ष बाद लगता है, यह बड़ा कुम्भ का मेला पाँच अजार वर्ष बाद लगता है, यह है आत्माओं और पर्मात्मा का मेला, जबकी परम्पिता पर्मात्मा आकर सब आत्माओं को पावन बना कर ले जाते हैं, कल्प की आयू लंबी करने से ही मनुष्य मोंज गए हैं, अभी तुम समझते हो, तुम्हारी मैगजीन जो निकलती हैं, उनको भी तुम बच्चे समझ सकेंगे, और कोई नहीं समझ सकेंगे, बाप ने कहा, लिख दो, जो कुछ हुआ पाँच अजार वर्ष पहले, मिसल, नतिं नियू, जो पाँच अजार वर्ष पहले हुआ था, वही अब रिपीट होता है, किसको भी यह समझाना हो, तो आकर समझें, ऐसे ऐसे युक्तियां रखनी चाहिए, हम अखबारों में क्या डाले, यह भी तुम लिख सकते हो, यह महाभारत लड़ाई कैसे पावन दुनिया का गेट खोलती है, सत्यूप की स्थापना कल्प पहले मिसल कैसे होती है, कैसे देवी देवताओं की राजधानी स्थापन हो रही है, आकर समझो, गौड फादर से बर्थ राइट लेना हो, तो आकर के लो, ऐसे ऐसे विचार सागर मन्थन करना चाहिए, वो लोग स्टोरी आदी बनाते हैं, वह भी ड्रामा में नूंद है, जो पार्ट बजाते हैं, व्यास ने भी ड्रामा प्लैन अनुसार शाष्टर आदी बनाए हैं, पार्ट ही ऐसा मिला हुआ है, अभी तुम ड्रामा को समझ गए हो, फिर वही ड्रामा रिपीट होगा, अभी तुम आए हो, फिर से ज्ञान सुनते हो, तुम जानते हो, फिर से यह लक्ष्मी नाराइन का राज्य होगा, बाकी सब धरम खलास हो जाएंगे, अभी तुम नौलिजफुल बन रहे हो बाबा, तुमको आप समान नौलिजफुल बनाते हैं, तुम जानते हो, आधा कल्प हम पीस्फुल रहेंगे कोई प्रकार की अशान्ती नहीं रहेगी, वहाँ बच्चे आधी कभी रोते नहीं, सदेव मुस्कुराते रहेंगे यहाँ भी तुमको रोना नहीं है, गायन भी है, अम्मा मरे तो भी हल्वा खाओ, जिन रोया तिन खोया पद भी ब्रस्ट हो जाएगा, तुमको पतियों का पती मिला है, जो स्वर्ग की बाद्शाही देते हैं, वह तो कभी मरता भी नहीं, फिर रोने की क्या दरकार है जो रोने प्रूफ बनते हैं, वही बाद्शाही लेते हैं, बाकी तो प्रजा में चले जाएंगे, बाबा से अगर कोई पूछे, इस हालत में हम क्या बनेंगे, तो बाबा बता देंगे, बच्चों को पिछाडी में सब साक्षातकार होगा जैसे स्कूल में सभी को मालूम पढ़ जाता है न, रूद्र माला कौन सी बनती है, वह पिछाडी में तुमको मालूम पढ़ जाएगा जब पिछाडी के दिन होते हैं, तो बहुत पुर्शार्थ करते हैं, समझते हैं हम फलानी सब्जेक्ट में नापास होंगे, तुमको भी मालूम पढ़ जाएगा बहुत कहते हैं, हमारा बच्चों में मोहो है, वह तो निकालना ही होगा मोहो रखना हैं एक में, बाकी ट्रस्टी होकर संभालना है, कहते भी है न, यह सभी कुछ बाप ने दिया है, तो फिर ट्रस्टी होकर चलो ममत्व निकाल दो, बाप खुद आकर कहते हैं, इनसे ममत्व निकाल दो समझो यह सब उनका है, उनकी मत्व पर ही चलो उनकी कारिय में ही लग जाओ, अविनाशी ज्ञान रतन का दान करते रहो यहां कन्याओं के लिए बाप के पास सबसे जास्ती रिगार्ड है कन्या करम बंधन से फ्री रहती है, बच्चों को तो लौकिक बाप के वर्से का नशा रहता है कन्या लौकिक बाप का वर्सा नहीं पाती है, यहां इस बाप के पास मेल फीमेल का भेद नहीं बाप आत्माओं को बैठ समझाते हैं, तुम जानते हो, हम सब ब्रदर्स हैं, बाप से वर्सा ले रही हैं आत्मा पढ़ती है, बाप से वर्सा लेती है, जितना जास्ती वर्सा लेंगे, उतना उच बद पाएंगे बाबा आकर सब बातें समझाते हैं, शिव बाबा है निराकार, उनकी पूजा भी करते हैं, सोमनाथ का मंदिर बनाया है, यह अभी तुम जानते हो, शिव बाबा ने आकर क्या किया? क्यों उनका यादगार मंदिर बनाया है? यह भी तुम समझते हो, कल्प कल्प ऐसा ही होगा, ड्रामा में नूद है, सो रिपीट हो रहा है, बाब को आना ही है, पुरानी दुनिया का विनाश होना है, कोई अफसोस की बात नहीं, यह खूने नाहिक खेल है, नाहिक सबका खून होगा, नहीं तो कोई किसका खून करे, तो उनको फासी की सजा मिल जाए, अब किसको पकड़े? यह तो नैचुरल कैलमिटीज आनी ही है, विनाश तो होना ही है, अमर लोक, मृत्यू लोक के अर्थ को भी कोई नहीं जानते हैं, तुम जानते हो, आज हम मृत्यू लोक में हैं, कल हम अमर लोक में होंगे, इसी लिए हम पढ़ते हैं, मनुष्य तो घोर अंधियारे में हैं, तुम ज्यान अमरित पिलाते हो, हाँ हाँ, कर फिर सो जाते हैं, नींद में, सुनते भी हैं, बेहद का बाप वर्सा दे रहे हैं, यह वही महभारत की लडाई है, जिससे स्वर्ग के गेट खुलते हैं, लिखते भी हैं, बहुत अच्छा है, यह ग्यान कोई दे नहीं सकते, हम मानते हैं बस, खुद कुछ भी ग्यान उठाते नहीं, फिर सो जाते हैं, इसको कहां जाता है कुम्भ करण, तुम कह सकते हो, कि लिख कर तो देते हो, परन तु ऐसे नहीं, फिर जाओ, तु घर में जाकर सो जाओ, कुम्भ करण के चित्र के आगे ले जाना चाहिए, इस मुहाफिक सो मत जाना, समझाने की बड़ी युक्ती चाहिए ना, बाबा कहते हैं, बच्चे, अपनी दुकानों में भी मुख्ये मुख्ये चित्र रखो, जो कोई आए, उस पर समझाओ, वह भी सोदा कराओ, यह भी सच्चा सोदा है, इसमें तुम बहुतों का कल्यान कर सकते हो, इसमें लज्जा की तो कोई बात ही नहीं, कोई कहते हैं, बीके बने हो, बोलो, अरे, प्रजा पिता ब्रह्मा के कुमार कुमारी तो तुम भी हो ना, बाप नई सुरुस्टी रच रही है, पुरानी को आग लग रही है, तुम भी जब तक बीके ना बनो, तब तक स्वर्ग में जाना सको, ऐसे ऐसे दुकानों में सर्विस करो, तो कितनी बेहद की सर्विस हो जाएगी, आपस में राय करो, दुकान छोटा है, तो भी दीवार में चित्र लगा सकते हो, चैरिटी बिगिन्स एट होम, पहले पहले उनका कल्यान करना है, बाप कहते हैं, अब कोई देहिधारी को याद नहीं करो, शिव बाबा को याद करो, जिससे वर्सा मिलता है, मनुष्य तो बिचारे मुझे हुए हैं, बताना हैं, डेहिटी वर्ल्ड सौवरंटी पाना हैं, नर से नारायन बनना हैं, तो आकर बनो, अच्छा, मीठे मीठे, सिकी लधे बच्चों प्रती, मात पिता, बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग, रूहानी बाप की, रूहानी बच्चों को नमस्ते, धारना के लिए मुख्य सार, पहला, एक बाप में ही, शुद्ध सच्चा मोहों रखना हैं, उससे ही याद करना हैं, देहे धारियों से ममत्व निकाल देना हैं, ट्रस्टी होकर संभालना हैं, दूसरा, विकर्मा जीत बनना हैं, इसलिए कर्मिंद्रियों से कोई भी विकर्म ना हो, इसका बहुत बहुत ध्यान रखना हैं, वर्दान, साक्षी पन की सीट द्वारा, परिशानी शब्द को समाप्त करने वाले, मास्टर त्रिकाल दर्शी भव इस ड्रामा में जो कुछ भी होता है, उसमें कल्यान भरा हुआ है, क्यों क्या का क्वेश्चन समझदार के अंदर उठ नहीं सकता, नुक्सान में भी कल्यान समाया हुआ है, बाब का साथ और हाथ है, तो अकल्यान हो नहीं सकता, ऐसे शान की सीट पर रहो, तो कभी परिशान नहीं हो सकते, साक्षी पन की सीट परिशानी शब्द को खतम कर देती है, इसी लिए त्रिकाल दर्शी बन प्रतिग्या करो, कि ना परिशान होंगे, ना परिशान करेंगी। स्लोगन अपनी सर्व करमेंद्रियों को ओडर प्रमान चलाना ही, स्वराज अधिकारी बनना है। ओम शांती नहीं एक बाड बाड आजवार इजल वीदियू इस अपीस प्रफिजू प्रीज कि अन्या प्रीजिन वीडू हूब पस्ट्री इंग एक टो फ सिर्फल वीडू प्रीजियू यूण तुर्प मास्टाव वीडू ूट वीडू आजू ट्यू श्यावर प्रीजिव पस्के। लाइ